सीजीआई साहब इसका संज्ञान लेंगे और री नीट का ऑर्डर देंगे, यही मेरी उम्मीद है। सीजीआई ऐसे एनटीए करप्टेड ऑफिसर्स को मैं कहता हूँ इन्हें फांसी की सजा मिलनी चाहिए।
हम उम्मीद करते हैं सीजेआई साहब से रिक्वेस्ट करते हैं कि री नीट पर फैसला दें ताकि हम जल्दी से जल्दी पढ़ने लग जाएं।
क्या मांगे?
मेरा मानना है कि री नीट होना चाहिए, क्योंकि आप जो बच्चे चीटिंग कर करके हमसे आगे निकल के सबको नहीं निकाल सकते हैं। आप चौबीस लाख हाँ, क्योंकि बिल्कुल फेयर तरीके से होना चाहिए।
चौबीस लाख का?
ऐसा नहीं कि जो बच्चा देना चाहे वो दे, जिसका मन नहीं है वो पुरानी रैंक रख ले, तो ऐसे तो सारे बच्चे नहीं देंगे। तो पूरा एकदम से फेयर तरीके से, नए तरीके से पूरा पेपर होना चाहिए, जैसा अभी पाँच मई को हुआ था। और उसमें सिक्योरिटी बढ़ा के होना चाहिए और पेपर जो है सिक्योरिटी के टाइट रख के ही होना चाहिए, ताकि पेपर लीक ना हो पाए फिर से।
अच्छा, आपको कहाँ की कमी लगती है कि जो पेपर लीक का इतना बड़ा मुद्दा आ गया है, केवल एक राज्य का नहीं है, कई राज्यों का है, और कैसे इसमें कई गिरफ्तारियां हुई?
कहीं ना कहीं सिक्योरिटी का सबसे बड़ा चांस है कि सिक्योरिटी अगर टाइट होती हर जगह पे जहाँ भी पेपर रखा गया था तो शायद वहाँ से पेपर नहीं निकल पाता। और सिक्योरिटी जो है, आप जैसे कि आपने पेपर रख दिया तो सेंटर के ऊपर छोड़ दिया, और सेंटर वालों ने अगर किसी से अपना मतलब वो कर लिया, साठ गांठ कर ली, तो फिर तो पेपर लीक होना ही होना है।
साठ घाट कर लिया।
और आप जो है एक दिन पहले ही पेपर वहाँ पहुँचा दे रहे हैं, उसके बाद पूरा का पूरा पेपर सेंटर के ऊपर छोड़ दे रहे हैं, वहाँ पर ना कोई नई सिक्योरिटी भेज रहे हैं, जो वहाँ की लोकल पुलिस है उसी को भेज दे रहे हैं। तो लोकल पुलिस से तो सबकी जान पहचान हो जाती है, तो वो तो कुछ भी कर सकते हैं। आपको वहाँ जैसे आप लोग जब इलेक्शन होता है तो बिल्कुल नई फोर्स भेजते हैं वहाँ पर, तो इस तरीके से बिल्कुल नई फोर्स अगर वहाँ भेजते तो शायद पेपर लीक ना होता। और अभी आपने सिर्फ एक उसको जान पाया, उसको पकड़ भी नहीं पाया है, जो संजीव मुखिया, सिर्फ एक जो पेपर लीक करने वाला उसको जान पाया, उसको पकड़ भी नहीं पाया, फिर भी आप कह रहे हैं वाइड स्प्रेड पे पेपर लीक नहीं हुआ। अगर उसको पकड़ लो उसके बाद तो बोलो तो भी ठीक है, क्योंकि उस, अभी उसने बताया नहीं किस किस को पेपर दिया है। जिसने पेपर लीक किया उससे आपने पूछा ही नहीं है कि किस किस को पेपर दिया है, तो कैसे आप कह सकते हैं वाइड स्प्रेड पे पेपर लीक नहीं हुआ। और अभी तक ऐसे जाने कितने संजीव मुखिया हैं जिनको अभी तक पकड़ा ही नहीं गया है, और वो भी तब एक को पकड़ा गया जब इतनी ज़्यादा हंगामा हो गया। इस चीज़ को आपको, आपको तो पहले ही एक्शन लेना चाहिए था। अगर आपको लग रहा था कि कहीं ना कहीं गलतियां हो रही हैं, कुछ गड़बड़ियां हैं, तो उस पर तो एक्शन मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन को पहले लेना चाहिए था। उसने इतना लेट क्यों किया? तब एक्शन लिया है जब बच्चे रोड पे उतर आए, उससे पहले भी तो एक्शन लिया जा सकता था।
अरे उसके बाद भी बहुत
अच्छा, इसमें पुलिस जांच कर रही है, एनटीए है, सीबीआई है, सरकार है, लगता है आप लोगों को उतरने की ज़रूरत है क्योंकि जब ये सारों
सर हम उतरे ही हुए हैं काफ़ी टाइम से, कुछ नहीं होता।
बिना उतरे कुछ होने वाला नहीं था। हम तो रोड पे ही उतरे हैं छः तारीख से, जंतर मंतर पे
जंतर मंतर पे
अच्छा, सरकार है करने के लिए, जांच करने के लिए।
प्रदर्शन किया, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन प्रदर्शन किया। सरकार ने किया कहाँ था? पहले करते तो हम क्यों रोड पे उतरते? अगर आपको पता चल गया था कि कुछ ना कुछ गड़बड़ियां हुई हैं तो आपको तो पहले से ही पेपर लीक अगर हो गया था तो आपको उसको पहले एक्शन लेना चाहिए था। आपको पता चला कि बिहार में पेपर लीक हुआ, इसका तो एफआईआर हाई कोर्ट में उसी दिन हुआ था और इसकी हियरिंग हुई है, जो छः तारीख को हियरिंग हुई है वो उस टाइम वाले केस की हियरिंग हुई है अभी छः तारीख को। ये केस तब फाइल हो गया था जब पेपर मई में ही, पाँच मई को ही।
अच्छा, आज किस किन किन मुद्दों को लेकर है हियरिंग?
आज है कि रीनीट होगा कि नहीं होगा, इस पे ही डिस्कशन है।
रीनीट होगी है इसी पे पूरा मैं देखिए सर, आपको मैं एक बात बताता हूँ।
अच्छा
सबसे पहले यहाँ पे मामला जो है वो ये नहीं है कि पेपर कितनी तीव्रता में लीक हुआ, क्या हुआ। सुप्रीम कोर्ट ये मान चुका है पेपर लीक हुआ है, और सरकार अपने हलफनामे में बिल्कुल कभी भी एनटीए ने अगर गलत किया तो वो ये नहीं बोलेगी हमने गलत किया है।
जी बिल्कुल।
तो ये लॉजिकल है, इसमें कोई ऐसी विवादास्पद बात नहीं है। बात रही मद्रास आईआईटी ने कोई एनालिसिस किया है, मैं आपको बताता हूँ, पटना बिहार में पेपर लीक हुआ, ईओयू एन एच खान साहब ने जो लड़का था अनुराग यादव, उसके बयान दर्ज हुए हैं। उसने कहा चार तारीख की रात को मुझे पेपर भी मिला और और आंसर की भी मिली।
हम्म।
हजारीबाग झारखंड ओएसिस स्कूल का प्रिंसिपल गिरफ्तार होता है।
हम्म।
उसके बाद आप महाराष्ट्र आ जाइए, उसके बाद आप यूपी इलाहाबाद आ जाइए, और आप उसके बाद राजस्थान आ जाइए जहाँ से परसों ही दो गिरफ्तारियाँ हुई हैं, दिल्ली आ जाइए, गुजरात गोधरा आ जाइए। तो सात स्टेट तो मैंने आपको गिना दिए सर। 24 लाख बच्चों में से 10 से 12 लाख बच्चे तो ये ये सात स्टेट से ही आते हैं। तो अब आप कौन सा व्हाइट स्पेट ढूंढ रहे हैं? दूसरी बात, 18 जून को एनटीए ने यूजीसी नेट का पेपर लिया और 19 जून को एजुकेशन मिनिस्ट्री ने एक नोटिफिकेशन निकाला कि हमको मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स से इनपुट आया है, उनको इनपुट आया है कोई साइबर क्राइम से, क्या यूजीसी नेट का पेपर लीक हुआ, और उनने बिना कुछ सोचे आनन फानन में पेपर को कैंसिल कर दिया।
हम्म। हम्म।
कैंसिल करने के बाद उनने सीबीआई को जांच सौंपी। तो जब आपने सिर्फ एक इनपुट पे एमएचए के 11 लाख लोगों का पेपर जो है आपने कैंसिल कर दिया, तो ये 24 लाख लोगों का पेपर कैंसिल करने को रोकने के लिए पूरी सरकार, पूरा एनटीए क्यों लगा हुआ है? अगर ईमानदारी से पेपर हुआ है तो होने दीजिए फिर से। सर देखिए, जहां पे आग होती है वहीं पे धुआं होता है। एनटीए के अगर आला अफसर इन्वॉल्व नहीं थे तो मैं आप एजुकेशन मिनिस्टर से पूछूंगा, आपने सुबोध जी को क्यों हटाया?
बड़ा सवाल है।
सर मुझे आप बताइए ना, अगर मेरे ऑफिस में कोई ईमानदारी से काम कर रहा है तो मैं उसको क्यों हटाऊंगा? आपने नॉर्मल इंसान को नहीं हटाया, आपने एडिशनल डायरेक्टर को, जो मेन डायरेक्टर था, एक्टिंग डायरेक्टर था सुबोध, आपने उसको हटाया।
अच्छा, इतने राज्यों में मामला चलता है, गिरफ्तारियां होती हैं, धांधली होती है, आपको लगता है कि कहीं ना कहीं रैकेट इसके पीछे से ऊपर से कुछ जुड़े हुए हैं, जो एक रैकेट चलता आ रहा है पूरा?
सर देखिए, मैं आपको कहूंगा यहाँ पे पूरी एजेंसीज एक मुखिया को ढूंढने में लगी है, एनटीए के अंदर 100 मुखिया बैठे हुए हैं। जब तक agency, national testing agency involve ना हो, मैं कहता हूं पेपर लीक हो ही नहीं सकता सर। और आपके चैनल के माध्यम से मैं थोड़ा विक्षेप में बताना चाहूंगा, भारत में टोटल एक लाख आठ हजार सीटें हैं एमबीबीएस की, इसमें पचपन हजार तकरीबन गवर्नमेंट सीट हैं और इतनी ही तकरीबन प्राइवेट सीटें हैं। तो सर जो पूरी लड़ाई है वो सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज की है, क्योंकि प्राइवेट कॉलेजेस के पैकेज तो दो दो ढाई ढाई करोड़ तक जाते हैं, मिडिल क्लास फैमिली के बच्चे अफोर्ड नहीं कर पाते। यहाँ क्या हुआ है कि जो 520 से 620 का जो अंतर है वो सेम है लास्ट बार जैसा, बट 620 से 720 का डिफरेंस जो है वो 400 परसेंट ज़्यादा है। मतलब पिछली बार ये बच्चा अगर 600 नंबर लाके इसकी 15-20 हज़ार रैंक थी, तो इस बार 650 660 लाके इसकी 35-40 हज़ार रैंक है। आप मुझे बताइए, 50 नंबर ज़्यादा लेके आ रहा है और रैंक सीधे 35-40 हज़ार आगे जा रही है।
रैंक सीधे
तो यहाँ पे मास लेवल पे करप्शन हुआ है, गड़बड़ी हुई है। सीबीआई ने अपनी जो रिपोर्ट सौंपी है उसने भी कहा है कि पेपर लीक हुआ है और सुप्रीम कोर्ट ने खुद मंडे को माना था पेपर लीक हुआ है।
हम्म।
भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार होता है। मैं सुप्रीम कोर्ट के एक वक्तव्य को अभी भी याद रखा हूं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था अगर 0.01% भी पेपर लीक हुआ है तो हम बच्चों के साथ नाइंसाफी नहीं होने देंगे। तो मुझे ऐसा लगता है
लेकिन अभी री एग्जाम पे फैसला आया नहीं अभी।
आना बिल्कुल, मुझे लगता है जब अब 0.01% से तो मुझे लगता है कई परसेंट ज़्यादा इस्टेब्लिशमेंट हो गया है, तो सीजीआई साहब इसका संज्ञान लेंगे और री नीट का ऑर्डर देंगे, यही मेरी उम्मीद है।
जी। क्या उसके बाद गारंटी है कि आगे नहीं होगा?
सर मुद्दा मुद्दा यहाँ पे ख़त्म नहीं होगा। हमारा मुद्दा केंद्र सरकार से है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन से है, धर्मेंद्र प्रधान जी से है, अमित शाह जी से है, एमएचए से है और माननीय प्रधानमंत्री जी से है कि आप नीट के पेपरों को, चाहे यूजीसी पेपर हो, भारत में जो भी पेपर हो, उसको पारदर्शिता से करें। सर ये नीट का पेपर है, इससे हम डॉक्टर बना रहे हैं भारत देश में। पांच साल के बाद अगर ऐसा आदमी जो मुन्ना भाई एमबीबीएस जो 10 20 25 लाख रसूखदार का बेटा था डॉक्टर बन गया, और ऐसे ही आदमी आपका, मेरा और मोदी जी का इलाज करेगा तो बताइए कैसा होगा।
इलाज करेगा।
तो बिल्कुल लड़ाई यहाँ खत्म नहीं होगी। हमारी लड़ाई बिल्कुल क्लियर है, रीनीट हो और पारदर्शिता हो, ट्रांसपेरेंसी हो। ओएमआर में इस तरीके के पॉइंट्स डाले जाएं कि बच्चा ओएमआर में, वहां से बच्चा एक बार ओएमआर देता है, उसके बाद उसमें किसी तरीके का ओएमआर में मैनिपुलेशन ना हो।
बच्चे जहाँ जहाँ वो एग्ज़ाम देते हैं वहाँ वहाँ आपको लगता है कि हर एग्ज़ाम सेंटर पे पारदर्शिता होगी?
सर 24 24 लाख लोगों को अगर वीडियो से, कैमरे से एनटीए ने देखा है तो गिनीज वर्ल्ड बुक में एनटीए को आप पद, पद, पद वो दे दीजिए, पदक दे दीजिए।
जी जी जी।
24 लाख लोगों को स्क्रूटनी करना पॉसिबल ही नहीं है, बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। ये बिल्कुल मैं मानने को ही तैयार नहीं हूं, प्रैक्टिकली नहीं है सर। एक स्क्रीन पे कितनी आप कैमरे चला लेंगे?
कितने देखोगे?
10 चला लोगे, 20 चलाओगे, अरे साढ़े चार हजार सेंटर हैं यार, और साढ़े चार हजार सेंटर हैं और हजारों कमरे हैं।
किस किस की मॉनिटरिंग होगी?
ऐसा थोड़ी है कि एक सेंटर में एक ही कमरा है, एक सेंटर में 30 30 40 40 50 50 कमरे हैं।
हम्म।
ये बेबुनियाद बात है पूरी तरीके से, क्योंकि ये पेपर पेन एग्जाम था सर, समझिए, ये कोई कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट नहीं था कि हर बच्चे के सर पे कैमरा लगा हुआ था, आपने मॉनिटर कर लिया, आपने ग्रेस मार्क्स दिया, आपने कोई नोटिफिकेशन तो निकाला नहीं। जब आपके रिजल्ट ट्रोल हुए 718 719, तब सुबोध जी सामने आए और कहा हमने जी 1500 लोगों को ग्रेस मार्क्स दिए क्योंकि वो लेट आए, तो इसकी इसका मतलब जो लेट आ रहा है आप उसको ग्रेस मार्क्स दे रहे हैं।
हम्म। तब आज सामने।
सर बेबुनियाद है, एनटीए पूरा लिप्त है और मुझे लगता है एनटीए के उन सारे भ्रष्ट अधिकारियों पे कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए और एनटीए के कुछ लोग पूरे के पूरे तालाब को गंदा कर रहे हैं और 24 लाख परिवारों का हक आप छीन रहे हो। सीबीआई जांच करती रहे, रुके ना। सीजीआई ऐसे एनटीए करप्टेड ऑफिसर्स को मैं कहता हूं इन्हें फांसी की सजा मिलनी चाहिए।
क्या लगता है आपको, फैसला आपके हक में होगा?
सर उम्मीद तो यही है कि जिस तरीके से ये इतनी चीज़ें सामने आ रही हैं कि फैसला होना चाहिए रीनीट का, क्योंकि इसी से हम उन स्टूडेंट को अलग कर सकते हैं जो भ्रष्ट वाले स्टूडेंट हैं, जो इस धांधलेबाजी से सीट लेने की कोशिश कर रहे हैं।
जी। जी।
और जितने स्टूडेंट ये कहते हैं कि हम दोबारा इतना नहीं पढ़ पाएंगे, मेंटल प्रेशर नहीं ले पाएंगे, अरे तुम्हें पूरे साढ़े चार साल इतना पढ़ना है, आप अगर ये मेंटल प्रेशर नहीं ले सकते तो उस चीज़ में कैसे जाने की कोशिश कर रहे हो? डॉक्टर का ड्रीम छोड़ दो, क्योंकि पूरी ज़िंदगी हमें मेंटल प्रेशर लेना पड़ता है, हमें पढ़ना पड़ेगा। और ये ये कह रहे हैं कि हम भूल गए, आपने ऐसा क्या पढ़ा कि भूल गए? हम तो नहीं भूले, हम भी पढ़े हैं। ये 680 720 वाले बच्चे कह रहे हैं कि हम भूल जाएंगे, हम 630 640 वाले नहीं भूले। हमें सिर्फ रिवाइज़ करने की ज़रूरत है, इतना टाइम मिलेगा कि हम रिवाइज़ कर सकते हैं। उन बच्चों को ये सोचना चाहिए कि रिवाइज़ करके वो दोबारा से उतने मार्क्स ला सकते हैं, और बेशक मार्क्स पाँच दस नंबर कम भी हो जाएं बट उनकी रैंक अच्छी होगी, अच्छा कॉलेज मिलेगा। लेकिन जो बच्चे ऐसे हैं जो इस धांधलेबाजी से, ये करप्शन से आए हैं, वो नंबर नहीं ला पाएंगे, वो निकल जाएंगे फिर। तो ये लोग डरे हुए हैं, काफ़ी लोग जो नो रे नीट का जो अपोज कर रहे हैं, ये इनमें से आधे से ज़्यादा स्टूडेंट ऐसे हैं जो करप्शन और पेपर लीक्स हैं, ये डरे हुए हैं। इनके कोचिंग्स वालों ने मान लीजिए कोई कोचिंग इन्वॉल्व भी होगा तो वो सामने नहीं आएगा ईजिली।
हम्म।
ये काफ़ी स्टूडेंट कह रहे हैं कि हमारे एलन वाले सर जी हम दोबारा उतने नंबर ले आएंगे, ये कर लेंगे वो कर लेंगे। अरे दोबारा पेपर हो जाएगा ना, अगर पूरे पारदर्शिता से पेपर हो जाएगा तो ये बच्चे उस चीज़ से डरे हुए हैं कि अगर पेपर स्ट्रिक्टली से हो गया और हम इतने नंबर नहीं ला पाए, हम तो बाहर हो जाएंगे, फिर इन पर शक पड़ेगा। तो ये बच्चे काफ़ी डरे हुए हैं, ये चाहते हैं कि हमारे इतने ही मार्क्स जुड़ जाएं, हमें सीट मिल जाए।
हम्म।
तो हम उम्मीद करते हैं, सीजेआई साहब से रिक्वेस्ट करते हैं कि री नीट पर फैसला दें ताकि हम जल्दी से जल्दी पढ़ने लग जाएं, क्योंकि काफ़ी गर्मी हो रही है आज, इतनी ज़्यादा गर्मी है कि खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा है इसीलिए।
यानी आठ जुलाई को भी हुआ था तो सीजेआई चंद्रचूड़ ने माना था कि यहाँ पेपर लीक जी।
हाँ, उन्होंने माना था, वो कोई पार्शियलिटी नहीं कर रहे, ये गवर्नमेंट पार्शियलिटी कर रही है पूरी तरीके से। हम एक महीने से धूप में घूम रहे हैं, गवर्नमेंट ने किसी पर्सन ने हमसे ये नहीं पूछा। हम जो
सरकार तो भ्रष्टाचार विरोधी एक्शन ले रही है।
ऐसा कुछ नहीं है, किसने कहा भ्रष्टाचार? हम एजुकेशन मिनिस्टर जी से मिलने गए थे वहाँ पर, काफ़ी देर के बाद जब हमने प्रदर्शन किया उसके बाद हमें बुलाया गया, हमसे वो कह रहे हैं कि एनटीए में कोई गड़बड़ी नहीं है, अगले दिन कहते हैं हाँ कुछ सेंटर्स पर गड़बड़ी है।
हम्म। हम्म।
ये कुछ वर्ड जो कह रहे हैं ना, ये कुछ नहीं है, ये बहुत बड़ा वर्ड है। इन्हें समझना चाहिए कि पेपर बहुत बड़े लेवल पर लीक हुआ है, बट ये मान के नहीं दे रहे। वो कहते हैं ना, एक झूठ को छुपाने के लिए सौ झूठ बोलने पड़ते हैं, तो ये एक पेपर लीक को छुपाने के लिए बहुत पेपर लीक करा रहे हैं। यूजीसी नेट पेपर लीक हुआ, वो नीट पीजी पेपर था वो कैंसिल कर दिया इन्होंने लीक की संभावना की वजह से। और इन्होंने काफ़ी पेपर सीयूईटी है उसमें गड़बड़ी, इन्होंने कोई एग्जाम ढंग का कराया।
नहीं, यही बात है कि कुछ महीनों में, सालों में देखें तो एक के बाद एक यूपी एमपी कहीं धड़ाधड़ ये पेपर लीक होते हैं।
हाँ, पेपर लीक हो रहे हैं, यूपी पुलिस का पेपर लीक हुआ था। हम मान लीजिए वहाँ पर ऑर्डर आया कि छः महीने बाद बच्चे का दोबारा पेपर, अरे छः महीने बाद तो अगले पेपर का टाइम आ जाता है।
हाँ।
आप किस तरीके से पेपर लेंगे छः महीने बाद?
जिंदगियों से कैसे खिलवाड़ होता है सर इसमें?
ये ये यही देखिए, हम स्टूडेंट हैं, हम ये बड़े पदों पर लोग हैं, हम इनके साथ मतलब इनके सामने सामने नहीं लड़ सकते इनसे, क्योंकि इनके पास पावर्स हैं और हम सिंपल स्टूडेंट्स हैं, हम ज़्यादा अपोज कर रहे हैं। और ये जो बड़े लोग हैं, जो टीचर्स हमारे साथ खड़े थे, उनके पीछे अगर ये, उनके पास पैसा है, उनके पीछे अगर ये लगा देंगे कि आपके कोई वो करेंगे अपोज करेंगे, इन पर प्रेशर डालेंगे, वो तो हट जाएंगे। बट हम सिंपल लोग हैं, हम सिर्फ अपनी आवाज़ उठा सकते हैं इनके खिलाफ, और ज़्यादा हम कुछ नहीं कर सकते। और हाँ, इतना तो हमने सोच लिया स्टूडेंट ने, अगली बार से इस गवर्नमेंट को वोट तो देनी नहीं है हमें, पूरी ज़िंदगी में वोट नहीं देंगे ऐसी गवर्नमेंट को, ये हमने सोच आने दीजिए बहुमत में, बहुमत क्या, वो गठबंधन चल रहा है इनका, अगले साल मैं गारंटी देता हूँ इनकी 200 सीट भी नहीं आएंगी, हम वोट देंगे ही नहीं इन्हें।
अब फिर बहुमत में आ गई है।
अगर ऐसे ही चलता रहा, हमारे फ्यूचर के साथ खेल रहे हैं।
अच्छा। नहीं, मान लीजिए बहुमत में नहीं है लेकिन गठबंधन सरकार बन रही है, आए तो मोदी जी।
हमें क्या सरकार बन रही है, सरकार दूसरी बनती तब भी हम ऐसे ही रहते, लेकिन हमारे जीवन तो सुरक्षित रहता।
अच्छा।
ये इस तरीके से हमें मतलब हमारे चार से पाँच साल ज़िंदगी के बर्बाद कर रखे हैं इन्होंने। ये हमने चार से पाँच साल मेहनत करी है, अगर हमें ये कोई नॉर्मल जॉब भी देते तो हम चले जाएं। मान लीजिए ये हमारे चार पाँच साल वेस्ट चले गए, अब हमें डॉक्टर नहीं बन सकते, हमने सिर्फ फिजिक्स केमिस्ट्री बायो पढ़ी है, दूसरे एग्ज़ाम देने के लिए हमें दोबारा पढ़ना पड़ेगा, उसमें भी क्या उम्मीद कि वो एग्ज़ाम लीक हो जाए।
यही सवाल है।
यही सवाल है, वो एग्ज़ाम लीक हो जाए। हमारी ज़िंदगी के साथ इतने बुरे तरीके से खेला जा रहा है, इनसे कोई कहने वाला नहीं, अपनी गलतियों को छुपाए जा रहे हैं, छुपाए जा रहे हैं, मतलब अपनी गलती मानने को राजी नहीं है ना गवर्नमेंट ना ये एनटीए। कैसे लोग बैठे हैं यहाँ पर, इनको शर्म नहीं है बिल्कुल भी।
ये वो कुछ सवाल हैं जो ये नीट के जो छात्र हैं जो सरकार से कर रहे हैं, केंद्र सरकार से कर रहे हैं, क्योंकि वो लगातार इस मामले में अपनी मांगों को रखते आए हैं और जब तक इस पर कोई फैसला नहीं होगा शायद लगता है कि तब तक ये आवाज़ नहीं दबेगी और लगता है कि तब तक ये मामला नहीं रुकेगा। लेकिन देखने वाली बात होगी कि आखिर सुप्रीम कोर्ट इस मामले पर क्या फैसला देता है। कैमरामैन हर्ष के साथ राशिद, वन इंडिया, दिल्ली।